इसमें अगला फलन दिया गया है x square plus two x minus five. इसके लिए भी हमें ज्ञात करना है कि तो इस प्रश्न में भी हमें ज्ञात करना है कि किस अंतराल में यह फलन वर्धमान है और किस अंतराल में यह फलन ह्रासमान है। तो मान करके चलते हैं कि ये जो दिया गया फलन है एफ ऑफ एक्स है, ये x square plus two x minus five है। अब दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं तो एफ डैश एक्स मिल जाएगा, यह हमें मिलेगा टू एक्स प्लस टू। तो जैसा कि आप जानते हैं कि फलन एफ ऑफ एक्स के वर्धमान होने के लिए आवश्यक शर्त है कि f dash of x is greater than zero. तो इस प्रकार two x plus two is greater than zero, that implies two x plus two is greater than two है। यहाँ से हम टू कॉमन लेंगे, अब आ जाएगा x plus one is greater than zero. इसको और आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x plus one is greater than zero और फिर हमें मिल जाएगा x is greater than minus one. तो इस प्रकार ये जो फलन है एफ ऑफ एक्स, यह अंतराल माइनस वन टू इंफिनिटी में वर्धमान फलन है। देखिए x का मान ऋण एक से बड़ा है, तो ऋण एक से लेकर के इंफिनिटी के बीच में जो नंबर्स होंगे वो ऋण एक से बड़ा होगा, तो इस अंतराल में हमें जो फलन है यह वर्धमान मिलेगा। अब पुनः एफ ऑफ एक्स के ह्रासमान होने के लिए f dash of x is less than zero, इसके लिए हम सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा two x plus two is less than zero, that implies two into x plus one is less than zero, that implies x plus one is less than zero, और इसे और आगे सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x is less than minus one, अर्थात x की ऐसी वैल्यू जो कि, तो x की ऐसी वैल्यू जो कि माइनस वन से छोटी होगी, वे सभी मानों के लिए जो फलन है ये हमें ह्रासमान मिलेगा। तो इस प्रकार हम लिखेंगे कि फलन एफ ऑफ एक्स अंतराल minus infinity to minus one में ह्रासमान फलन है।
तो इस प्रकार आप दिए गए फलन को यह ज्ञात कर सकते हैं कि यह कौन से अंतराल में वर्धमान है और कौन से अंतराल में यह फलन ह्रासमान है। तो अभी हमने जो फलन देखा यह द्विघातीय फलन थे। अब आगे देखेंगे जो कि त्रिघातीय फलन होंगे।
प्रश्न दिया गया है कि वृत्त x square plus y square minus two x minus four y plus one equal to zero के किस बिंदु पर स्पर्श रेखा x अक्ष के समांतर है। तो जैसा कि आपको पता है कि इस प्रश्न को हम किस प्रकार हल करेंगे, तो आइए देखते हैं। पहला दिया गया वक्र जो है या दिया गया जो वक्र है हमारा, ये वृत्त है। X square plus y square minus two x minus four y plus one equal to zero. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। चूंकि हमें इस रेखा की या इस वक्र की प्रवणता निकालनी है एक दिए गए बिंदु पर, दिए गए समीकरण के दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करेंगे। तो x square का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा टू एक्स, फिर वाई स्क्वायर का करेंगे तो मिल जाएगा टू वाई, और फिर y का अवकलन d y by d x. Minus two x का अवकलन करेंगे मिल जाएगा माइनस टू, और फिर माइनस फोर वाई का करेंगे तो ये minus four d y by d x, constant का अवकलन शून्य और राइट हैंड साइड में भी जीरो है, इस प्रकार ये हमें मिल जाएगा जीरो। अब देखिए कि y d y by d x वाले पद हैं, इनको एक साथ, और इसके बाद टू एक्स माइनस टू है, इन पदों को हम एक साथ लिखते हैं, तो मिल जाएगा टू एक्स माइनस टू और फिर two y minus four into d y by d x equal to zero. दोनों पदों पर हम दो को उभयनिष्ठ ले सकते हैं और सरल कर सकते हैं। यहाँ से दो और यहाँ से दो उभयनिष्ठ लेकर के हम कैंसिल कर देंगे तो हमें मिल जाएगा x minus one plus y minus two d y by d x equal to zero. अब यहाँ से हम d y by d x का मान ज्ञात कर सकते हैं, तो ये हमें मिल जाएगा d y by d x. देखिए इस पद को पहले पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस साइन के साथ में आएगा x माइनस वन, और ये y minus two इसके साथ गुणा हुआ है, इधर जाकर के ये भाग हो जाएगा, तो ये y minus two. मान लेते हैं कि ये समीकरण दो है जहां पर हमें d y by d x का मान मिला। अब ये जो समीकरण एक है, मान लेते हैं कि इसका एक बिंदु है p x one y one, उस पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता। तो हम लिखेंगे कि वक्र एक के बिंदु, इसमें एक बिंदु ले लेते हैं एक्स वन वाई वन पर खींची गई स्पर्श रेखा की प्रवणता।
तो ये जो dy by D x है, इसे हम लिखेंगे d y by d x at the point x one y one equal to minus of x minus one upon y minus two किस पॉइंट पर? एक्स वन वाई वन पर। तो यहाँ पर x के स्थान पर एक्स वन और y के स्थान पर हम वाई वन रख देंगे। तो मान लेते हैं कि इसकी प्रवणता है m, तो ये हमें मिल जाएगा minus of x one minus one upon y one minus one. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण तीन है। अब प्रश्न में यह दिया गया है कि स्पर्श रेखा जो है वह x अक्ष के समांतर है। लिखेंगे कि दिया गया है स्पर्श रेखा x अक्ष के समांतर है, इसलिए उसकी प्रवणता होगी शून्य। मान लेते हैं कि स्पर्श रेखा की प्रवणता है m1। कोई भी रेखा जो कि x अक्ष के समांतर है उसकी प्रवणता शून्य होती है, और स्पर्श रेखा जो है x अक्ष के समांतर है, और जैसा कि हम जानते हैं कि दो समांतर रेखाओं की प्रवणताएं बराबर होती है, तो यहाँ पर जो m one equal to zero मिला और यहाँ पर m equal to this मिला है, तो ये left hand side left hand side बराबर होगा, तो राइट हैंड साइड भी आपस में बराबर होंगे। तो इस तरीके से हमें प्राप्त हो रहा है minus of x one minus one upon y one minus one equal to zero. इसको सॉल्व करने पर इस हर में जो राशि इसको शून्य से गुणा कर देंगे, अर्थात तिर्यक गुणा कर देंगे, तो हमें मिल जाएगा minus of x one minus one equal to zero, that implies x one minus one equal to zero, और यहाँ से हमें मिल जाएगा x one equal to one. तो ये हमें एक्स वन का मान प्राप्त हो चुका है। मान करके चलते हैं कि ये समीकरण चार है। अब ये जो स्पर्श बिंदु हमें मिला है, एक्स वन का जो कोऑर्डिनेट मिला है, यह समीकरण एक अर्थात जो वक्र है उस पर भी स्थित है। तो ये जो निर्देशांक है एक्स वन वाई वन वो इस समीकरण एक को संतुष्ट करेगा। तो इस प्रकार हम लिखेंगे कि चूंकि स्पर्श बिंदु P x one y one वक्र एक पर है, तो x के स्थान पर x1 और y के स्थान पर y1 रख देंगे। तो ये x1 का स्क्वायर प्लस y1 का square minus two x one minus four y one plus one equal to zero. X one equal to one इस समीकरण में हम वह मान रख देंगे तो मिल जाएगा वन का square plus y one square minus two into one minus four minus four y one plus one equal to zero. ये मिल जाएगा माइनस टू और ये वन और ये वन, तो टोटली कैंसिल हो जाएगा और हमें मिल जाएगा Y one square minus four y one equal to zero. यहाँ से हम y को कॉमन ले सकते हैं, अर्थात y1 को कॉमन ले सकते हैं। तो ये y1 जब कॉमन आएगा तो मिल जाएगा y1 one minus four equal to zero. दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है, या तो ये शून्य के बराबर होगा या तो ये शून्य के बराबर होगा। तो यहाँ से मिल जाएगा y1 equal to zero first term से, और सेकंड टर्म से मिल जाएगा y1 equal to four. तो इस प्रकार स्पर्श बिंदु जो है, स्पर्श बिंदु हमें प्राप्त हुआ है एक शून्य और एक चार। हमें स्पर्श बिंदु प्राप्त हुआ है एक शून्य या फिर एक चार। यही वह उत्तर है जो कि हमें याद करने के लिए कहा गया था। प्रश्न दिया गया है f of x equal to cos square x plus sine x where x belongs to close interval zero to pi द्वारा प्रदत्त फलन f का निरपेक्ष उच्चतम और निम्नतम मान ज्ञात कीजिए। तो जो दिया गया समीकरण है ये है f of x equal to cos square x plus sine x where x belongs to zero to pi. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण एक है। उच्चतम या निम्नतम मान ज्ञात करने के लिए पहले हम इसका प्रथम अवकलज ज्ञात करेंगे या फिर एफ डैश एक्स ज्ञात करेंगे। तो दिए गए या समीकरण का, समीकरण के दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर तो यह मिल जाएगा d by d x of f of x equal to cos square x का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा टू कॉस एक्स और कॉस एक्स का अवकलन माइनस साइन एक्स और साइन एक्स का अवकलन करेंगे मिल जाएगा आपको कॉस एक्स। सॉल्व करने पर इसे हम एफ डैश एक्स लिख सकते हैं। F dash x equal to f dash x equal to दोनों पदों से हम कॉस एक्स को कॉमन ले सकते हैं और फिर ये आ जाएगा minus two sine x plus one. मान लेते हैं कि यह समीकरण दो है। एफ ऑफ एक्स के उच्चतम या निम्नतम मान के लिए f dash of x equal to zero लेकर के हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से एफ डैश एक्स की वैल्यू जो है ये है cos x into minus of minus two sine x plus one equal to zero. दो अलग अलग पदों का गुणनफल शून्य है, या तो cos x equal to zero हो जाएगा या फिर इस पद का मान शून्य के बराबर होगा। तो cos x equal to zero, cos x equal to zero या फिर ये जो प्रोडक्ट में दूसरा टर्म है minus sine x plus one equal to zero. पहले इसको सरल करते हैं, cos x equal to zero, cos 90 degree या फिर पाई बाई टू रेडियन के लिए हमें जीरो डिग्री मिलता है, जीरो मान मिलता है। तो इसे हम लिख सकते हैं कॉस पाई बाई टू या फिर x equal to pi by two radian. तो एक मान हमें प्राप्त हुआ x equal to pi by two. दूसरा मान यहां से प्राप्त होगा minus sine two minus of two sine x plus one है, इसको सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा sine x equal to one by two और साइन पाई बाई सिक्स का मान हमें वन बाई टू प्राप्त होता है। तो ये साइन पाई बाई सिक्स, तो x equal to pi by six, ये दूसरा मान। पहला मान x equal to pi by two, दूसरा मान x equal to pi by six. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण तीन है। अब समीकरण दो हमें जो प्राप्त हुआ था उसका अवकलन करेंगे फिर से x के सापेक्ष, तो इसे हम लिखेंगे d two f of x by d x square equal to, तो इसका मतलब ये कि d by d x of f dash of x, इस फलन का अवकलन। तो पहला cos x का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा माइनस साइन एक्स और शेष पद इसी प्रकार रहेंगे, और फिर cos x इसी प्रकार रहेगा, minus two sine x plus one, इसका अवकलन करेंगे। साइन एक्स का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा cos x, तो इस प्रकार ये हमें मिल जाएगा माइनस टू कॉस एक्स और वन का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा शून्य। इसे हम सॉल्व करते हैं, माइनस और माइनस मिल जाएगा plus two sine square x minus sine x और अगेन ये minus two cos square x, ये है माइनस साइन एक्स और फिर plus two sine square x minus two cos square x. तो इसे लिखा जा सकता है minus sine x minus of two अगर हम कॉमन ले लें तो मिल जाएगा cos square x minus sine square x, फिर ये माइनस साइन एक्स और फिर minus cos square x minus sine square x, इसे हम लिख सकते हैं कॉस टू एक्स, तो मिल जाएगा कॉस टू एक्स। तो इसका मतलब ये कि एफ डबल डैश एक्स का जो मान है, इन दोनों से यदि हम माइनस को कॉमन लें तो मिल जाएगा sine x plus two cos two x. मान लेते हैं कि ये समीकरण चार है।
अब f डबल डैश एक्स इस पर हम जो हमें जो बिंदु प्राप्त हुआ था x equal to pi by two और x equal to pi by six, ये वैल्यूज को पुट करके देखेंगे और जो मान हमें प्राप्त होगा वही उसमें से एक धनात्मक होगा और एक न्यूनतम मान प्राप्त होगा। तो f double dash x equal to हमें मिल रहा है minus of sine x minus two into cos two x. इन दोनों से यदि हम माइनस साइन कॉमन लें तो हमें मिल जाएगा minus of sine x plus two cos two x. मान लेते हैं कि समीकरण चार है। अब समीकरण तीन से प्राप्त जो बिंदु है, बिंदु x equal to pi by two पर f डबल डैश एक्स का मान हमें ज्ञात करना है। तो इसे हम लिखेंगे f double dash x at x equal to pi by two. यहाँ पर x के स्थान पर हम पाई बाई टू रख देंगे तो मिल जाएगा minus of sine pi by two plus two cos two x, अर्थात two into pi by two, तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा कॉस पाई। तो साइन नाइन्टी माइनस साइन है और फिर साइन नाइन्टी डिग्री या pi by two radian, that is one, and, uh, cos pi ये माइनस वन, तो minus two plus one minus one और माइनस और माइनस अल्टीमेटली हमें मिल रहा है प्लस वन। तो चूंकि f double dash x at x equal to pi by two equal to one एक धनात्मक मान है, समीकरण पांच, अतः x equal to pi by two पर f ऑफ x का न्यूनतम मान होगा। तो वैल्यू पुट करके देखते हैं फंक्शन का मान निकालने के लिए x के स्थान पर पाई बाई टू, ये फलन आपको दिया गया था कॉस स्क्वायर एक्स, तो cos square pi by two plus sine x, तो ये sine pi by two, cos ninety that is zero, zero का स्क्वायर जीरो और साइन नाइन्टी that is one, इसका मतलब कि हमें जो न्यूनतम मान प्राप्त हो रहा है वह एक है। इसी प्रकार x equal to pi by six पर f डबल डैश एक्स का मान हम ज्ञात करते हैं, लिखा जाएगा f double dash x at x equal to pi by six, तो minus sine Sine pi by six plus two cos pi by six into two, तो आपको मिल जाएगा पाई बाई थ्री। सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा minus sine, then sine pi by six, ये आपको मिल जाएगा वन बाई टू, फिर plus two into again one by two. Solve करेंगे तो मिल जाएगा ये टू और two one, one plus one by two that is three by two, और ये माइनस थ्री बाई टू। तो यहाँ पर जो हमें मान प्राप्त हो रहा है यह एक ऋणात्मक संख्या है, एक ऋणात्मक मान है या ऋणात्मक संख्या है। अतः x equal to pi by six पर f ऑफ़ x का मान अधिकतम होगा। अब क्या मान होगा वह ज्ञात करने के लिए हम f ऑफ़ x पर पाई बाई सिक्स रख देते हैं x के स्थान पर, तो ये आपको मिल जाएगा cos square pi by six plus sine pi by six. Value put करेंगे तो ये मिल जाएगा यहाँ से आपको रूट थ्री बाई टू और फिर इसका स्क्वायर और पाई बाई सिक्स साइन का ये वन बाई टू। सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा three by four plus one by two, ultimately L L C M आएगा फोर और ये three plus two that is five by four. तो यहाँ पर जो हमें मान प्राप्त हो रहा है यह उच्चतम मान है। लिखेंगे कि अतः f ऑफ़ x का बिंदु x equal to pi by six पर निरपेक्ष निरपेक्ष उच्चतम मान फाइव बाई फोर और सॉल्व करने पर अप्रॉक्स मिल जाएगा ये वन पॉइंट टू फाइव। और दूसरी बात ये कि f double dash x at the point x equal to pi by six पर ये आपको मिल जाएगा या मिला था माइनस थ्री बाई टू, जो कि शून्य से छोटी राशि है। तो अब f of x equal to cos square x plus sine x, तो x equal to pi by two पर f का जो मान है यह न्यूनतम या निम्नतम मान है। तो ये ज्ञात करने के लिए हम यह मान रख देते हैं f of pi by two equal to cos square pi by two plus sine pi by two. तो ये आपको मिल जाएगा zero, zero plus one that is one. तो इस प्रकार आपको मिल रहा है f of pi by two equal to one. अतः f ऑफ़ x का बिंदु X equal to pi by two पर निरपेक्ष निम्नतम मान जो प्राप्त हुआ है f of pi by two equal to one है, क्योंकि f double dash x at the point x equal to pi by two ये मान हमें एक प्राप्त हुआ है जो कि शून्य से बड़ा है। इसलिए जो उच्चतम मान है, उच्चतम मान हमें प्राप्त हुआ था पाँच बटे चार और इसका न्यूनतम मान प्राप्त हुआ ये है एक, और यही हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। प्रश्न दिया गया है कि एक गोले की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर से सिकुड़कर 9.8 सेंटीमीटर हो जाती है। निम्नलिखित में सन्निकट ह्रास ज्ञात कीजिए। पहला है आयतन और दूसरा है पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो हमें जो उत्तर चाहिए है वहाँ तक पहुँचने के लिए आप तो आपको यह ज्ञात होना चाहिए कि आयतन, गोले के आयतन और गोले की त्रिज्या में क्या संबंध होता है। उसी प्रकार गोले की त्रिज्या और पृष्ठीय क्षेत्रफल में क्या संबंध होता है। यदि संबंध को स्थापित कर पाए, आपको संबंध पता हो, उसके बाद हम अवकलन का अनुप्रयोग करते हुए प्रश्न के उत्तर तक पहुँच जाएँगे। तो चलिए मान करके चलते हैं कि गोले की जो त्रिज्या है यह आर है। माना किसी समय गोले की त्रिज्या आर है, तो गोले का जो आयतन है इसे हम वी से प्रदर्शित करते हैं। ये होता है चार बटे तीन पाई आर घात तीन। मान के चलते हैं कि पहला समीकरण है। अब गोले की त्रिज्या में परिवर्तन हो रहा है, v का मान r पर निर्भर कर रहा है क्योंकि चार बटे तीन और पाई ये तो कांस्टेंट राशि है, अचर राशि है। तो समीकरण एक के दोनों पक्षों का अवकलन हम r के सापेक्ष करेंगे तो यह हमें मिल जाएगा dv by d r equal to four by three pi. R cube का अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा थ्री आर स्क्वायर, थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको मिल रहा है फोर पाई आर स्क्वायर. ये मान करके चलते हैं कि ये समीकरण दूसरा है। अब प्रश्न अब प्रश्न में कहा गया है कि गोले की त्रिज्या जो है यह सिकुड़ रही है, तो लिखेंगे कि गोले की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर से सिकुड़कर 9.8 सेंटीमीटर हो जाती है।
तो इसका मतलब ये कि आर जो था ये 10 सेंटीमीटर दिया गया था और इसमें जो परिवर्तन हुआ है डेल्टा आर, ये 9.8 point eight minus ten equal to zero minus zero point two centimetre परिवर्तन हुआ है। तो इस प्रकार हमें यह मिल रहा है कि delta R equal to minus zero point two centimetre. तो ये एक इंपॉर्टेंट राशि है जिसका कि उपयोग हम आगे करेंगे। मान करके चलते हैं कि r equal to ten centimetre ये तीसरा समीकरण है और ये जो हमें मिला ये चौथा समीकरण है। अब हमें गोले के आयतन में परिवर्तन ज्ञात करना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे v plus delta V, गोले का आयतन और उसमें जो वृद्धि हुई है या फिर उसमें जो कमी हुई है। तो ये f function है, जो v है ये फ़ंक्शन है r का, तो इसे हम लिखेंगे f of r plus delta r। ये आपको मिल जाएगा four by three pi r cube और r के स्थान पर हमें लिखेंगे r plus delta r और फिर ये इसका क्यूब। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है f of r plus delta r equal to four by three pi, r की वैल्यू थी टेन, डेल्टा आर हमें मिला है माइनस ज़ीरो पॉइंट टू, तो इसे हम लिखेंगे plus minus zero point two whole cube, ये आपको मिल जाएगा फोर बाई थ्री पाई। तो टेन माइनस ज़ीरो पॉइंट टू करेंगे तो आपको मिल जाएगा nine point eight, nine point eight का पावर थ्री। अब गोले के आयतन में अगर हमें सन्निकट ह्रास निकालना है तो उसका सूत्र हमने पहले देखा हुआ है कि किस प्रकार सूत्र में या किसी मान में सन्निकटन ह्रास क्या होता है। तो लिखेंगे कि गोले के आयतन में सन्निकट ह्रास ये होगा delta V equal to delta R into D V by D R. तो D V by D R जो हमें मिला था समीकरण दो से, ये फोर आर स्क्वायर है, तो हमें लिखेंगे delta R into four R square. अब ये वैल्यूज हम यहाँ पर पुट करेंगे तो delta V equal to delta R समीकरण चार से माइनस ज़ीरो पॉइंट टू और ये है फोर पाई आर स्क्वायर और आर की वैल्यू थी टेन, तो ये आपको मिल जाएगा टेन स्क्वायर। तो इस तरीके से आपको मिलने वाला है minus zero point two into four pi into hundred.
तो इस सौ का इसके साथ गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा बीस। तो ये ऋण बीस गुना चार पाई। तो इस तरीके से आपको जो डेल्टा we मिल रहा है, ये है माइनस एट्टी पाई। और चूँकि आर जो है ये सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर क्यूब होगा, आयतन है इस वजह से। तो यहाँ पर ये जो ऋण चिन्ह है, यह दर्शा रहा है कि गोले की त्रिज्या में कमी से आयतन में भी ह्रास हो रहा है। तो इस प्रकार हम लिखेंगे कि delta V delta V equal to eighty pi घन सेंटीमीटर आयतन ह्रास। तो ये पहला उत्तर हुआ जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। दूसरी बात की गई है, पृष्ठीय क्षेत्रफल में सन्निकट ह्रास क्या हुआ है, यह हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया है। तो यह मान करके चलते हैं कि किसी समय में जो गोले की त्रिज्या है यह आर है और गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है इसे हम ए से प्रदर्शित करते हैं और ये होता है फोर पाई आर स्क्वायर. मान करके चलते हैं कि समीकरण एक है। पुनः देखते हैं कि ए का जो मान है, पृष्ठीय क्षेत्रफल का मान है, यह आर पर निर्भर करता है क्योंकि फोर आई जो है यह कांस्टेंट है। तो इस प्रकार कह सकते हैं कि ए जो है यह आर का फलन है। तो समीकरण एक के दोनों पक्षों का अवकलन आर के सापेक्ष करने पर तो हमें मिल जाएगा D A D A by D R equal to four R, ये तो कांस्टेंट है और आर का हम अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा टू are. तो इस तरीके से आपको मिल रहा है एट पाई आर. ये समीकरण दो है। पुनः प्रश्नानुसार जो गोले की त्रिज्या है, गोले की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर से 9.8 सेंटीमीटर हो जाती है। तो इसका मतलब ये कि आर जो था ये 10 सेंटीमीटर था और यदि इसमें हमें परिवर्तन निकालने के लिए कहा जाए तो हम लिखेंगे 9.8 minus ten that is equal to minus zero point two centimetre. तो ये आपको डेल्टा आर की वैल्यू मिल रही है, delta R equal to minus zero point two. ये चौथा समीकरण है। अब यदि आयतन में परिवर्तन की बात की जाए तो a plus delta A, a plus delta A equal to F of R plus delta R, that is four pi R के जगह में हम आर प्लस डेल्टा आर रख देंगे तो आर प्लस डेल्टा आर का स्क्वायर। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा F of R plus delta R equal to four pi, R की वैल्यू है टेन, डेल्टा आर की वैल्यू है माइनस ज़ीरो पॉइंट टू और इसका है स्क्वायर। अब हमें जो ज्ञात करना है वह है गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल में सन्निकट ह्रास अर्थात डेल्टा ए, ये हमें कैलकुलेट करना है। तो इसे हम लिखेंगे delta A equal to delta R into D A by D A by D R. तो देखिए यहाँ से D A by D R हमने एट पाई आर कैलकुलेट किया है और डेल्टा आर की वैल्यू माइनस ज़ीरो पॉइंट टू है। तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा delta A equal to minus zero point two into eight pi R और आर की वैल्यू है टेन समीकरण तीन से। तो आर के स्थान पर हम वैल्यू पुट कर देते हैं। तो जब टेन से इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिल जाएगा टू और इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा सिक्सटीन पाई और ये माइनस साइन के साथ में। तो चूंकि आर जो है यह सेंटीमीटर में दिया गया है और हम क्षेत्रफल की बात कर रहे हैं तो ये आपको मिल जाएगा delta A equal to minus sixteen pi centimetre square या फिर वर्ग सेंटीमीटर। तो यहाँ पर ऋणात्मक चिन्ह यह प्रदर्शित कर रहा है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल में ह्रास हो रहा है या फिर हानि हो रही है। तो इस प्रकार हम यह लिख सकते हैं कि डेल्टा ए जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था ये है सिक्सटीन पाई वर्ग सेंटीमीटर ह्रास या फिर हानि। ये वो उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया। अगला प्रश्न दिया गया है कि एक आयत का परिमाप 100 सेंटीमीटर है, अधिकतम क्षेत्रफल के लिए आयत की भुजाएं ज्ञात कीजिए। तो पहली बात यह कि यहाँ पर हमें दो राशियां लेनी पड़ेगी, एक आयत की लंबाई और दूसरी चौड़ाई, और उसके बाद हमें आयत का परिमाप ज्ञात होना चाहिए या फिर सूत्र की सहायता से लंबाई, आयत की लंबाई, चौड़ाई और उसके परिमाप में जो संबंध है वो हमें ज्ञात होना चाहिए। और साथ ही यहाँ पर बात की जा रही है अधिकतम क्षेत्रफल की, तो आयत की लंबाई, चौड़ाई और क्षेत्रफल में क्या संबंध होता है यह भी ज्ञात होना चाहिए। तो चलिए यह मान करके चलते हैं कि आयत की जो लंबाई है यह x है, माना आयत की लंबाई x तथा चौड़ाई y है, तब आयत का परिमाप जैसे कि आप जानते हैं दो गुना लंबाई धन चौड़ाई होता है, तो इसे हम लिखेंगे दो गुना लंबाई धन चौड़ाई, या फिर आप इसे लिख सकते हैं two x plus two y. प्रश्न में दिया गया है कि आयत का परिमाप 100 सेंटीमीटर है, तो इसे हम लिख सकते हैं कि two times x plus y equal to hundred, या फिर इसको सॉल्व करने पर आपको मिल जाएगा x plus y equal to fifty. मान करके चलते हैं कि यह समीकरण एक है। अब आयत का क्षेत्रफल, माना आयत का क्षेत्रफल A है और ये होता है लंबाई गुना चौड़ाई, तो लंबाई x है और चौड़ाई है y। तो ये हमें मिल गया a equal to x into y। तो समीकरण एक का उपयोग करके हम y का मान x के पदों में ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा y equal to fifty minus x। So y equal to fifty minus x हम यहाँ पर पुट कर देते हैं। तो ये जो समीकरण हमें मिल रहा है ये केवल एक चर का समीकरण प्राप्त हो रहा है। तो a equal to मिल गया x into fifty minus x समीकरण एक से। अब यदि ये जो a है ये केवल x पर निर्भर कर रहा है, तो x के सापेक्ष a में परिवर्तन की दर यदि ज्ञात करनी हो तो हम लिखेंगे del d a by d x. तो समीकरण ये दो है, इन दो का दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करने पर तो ये आपको मिल जाएगा 50 minus fifty minus two x. देखिए अगर इसे हम सॉल्व करते हैं तो ये आपको मिल जाएगा 50x minus x square. तो 50x का अवकलन करेंगे तो 50 मिल जाएगा और एक्स स्क्वायर का अवकलन करेंगे तो ये आपको मिल जाएगा 2x। और यदि d two a by d x square calculate करने कहा जाए तो इसका फिर से अवकलन करेंगे d by d x of d a by d x. तो d by d x of 50 minus two x, तो 50 तो कांस्टेंट है, अचर राशि, इसका अवकलन शून्य होगा और माइनस टू एक्स का अवकलन आपको मिल जाएगा माइनस टू। तो जैसा कि आपको पता है कि a जो है यह अधिकतम या न्यूनतम केवल तभी होगा जब d a by d x equal to zero होगा। तो d a by d x that is equal to fifty minus two x, तो ये आप लिखेंगे fifty minus two x equal to zero, then two x equal to fifty या फिर x इक्वल टू ट्वेंटी फाइव। तो देखिए कि x के प्रत्येक मान के लिए जो d two a by d x square है ये आपको ऋणात्मक मान दे रहा है। तो इसका मतलब ये कि x इक्वल टू पच्चीस पर जो क्षेत्रफल हमें मिलेगा वह अधिकतम होगा। तो इसे लिखेंगे कि x के प्रत्येक मान के लिए d two a by d x square ऋणात्मक है, इसलिए x इक्वल टू ट्वेंटी फाइव पर आयत का क्षेत्रफल अधिकतम है। और तो इस तरीके से समीकरण एक का उपयोग करके हम y का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो लिखेंगे y equal to fifty minus x that is equal to fifty minus twenty five equal to twenty five. तो इस प्रकार आपको y equal to भी 25 मिल रहा है। X और y दोनों की दोनों वैल्यू 25 25 सेंटीमीटर। तो इस प्रकार हमें जो उत्तर चाहिए था वह यह कि आयत की प्रत्येक भुजा जो है यह 25 सेंटीमीटर होगी, तभी हमें अधिकतम क्षेत्रफल प्राप्त होगा और आयत का परिमाप 100 सेंटीमीटर होगा। प्रश्न दिया गया है कि किसी आयत के ऊपर बने अर्धवृत्त के आकार वाली खिड़की है। खिड़की का संपूर्ण परिमाप 10 मीटर है। पूर्णतः खुली खिड़की से अधिकतम प्रकाश आने के लिए खिड़की की विमाएँ ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जो प्रश्न है इसमें पहले हमें आयत की लंबाई चौड़ाई यह मान करके चलना होगा और फिर और फिर खिड़की के जो परिमाप है और आयत का क्षेत्रफल है और अर्धवृत्त का क्षेत्रफल है, अर्थात खिड़की का क्षेत्रफल जो है उसके बीच में हमें संबंध ज्ञात करना होगा और फिर आगे हम अवकलन का उपयोग करके इस प्रश्न के उत्तर तक पहुंच पाएंगे। तो जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि एक आयताकार खिड़की के ऊपर में एक अर्धवृत्त खिड़की है। मान करके चलते हैं कि वृत्त की जो त्रिज्या है यह एक सेंटीमीटर है। तो माना वृत्त की त्रिज्या x है, तो आयत की जो लंबाई है यह भी x होगी। तो आयत की लंबाई, आयत की लंबाई जो है यह त्रिज्या की दुगुनी होगी, क्योंकि अर्धवृत्त जो है वह आयत के ऊपर रखा गया है। तो इस प्रकार इसे हम लिख सकते हैं कि चित्र में हमने इसे ए बी नाम दिया है, ये 2x के इक्वल होगा तथा आयत की चौड़ाई ये y है और खिड़की का परिमाप हमें दिया गया है खिड़की का परिमाप है 10 मीटर। तो पुनः हम चित्र का उपयोग करके यह लिख सकते हैं कि ए डी भुजा की लंबाई, ए बी भुजा की लंबाई, बी सी भुजा की लंबाई और सी ई डी ये चाप की जो लंबाई है, कुल मिलाकर के यह 10 मीटर है। चित्र में आप देख सकते हैं। तो ए से डी की लंबाई है y, ए से बी की लंबाई है 2x और बी से सी की लंबाई है पुनः y और सी ई डी यह अर्धवृत्त का परिमाप है। वृत्त का परिमाप होता है टू पाई आर, तो टू पाई आर को दो से भाग देंगे तो आपको मिल जाएगा पाई आर, और आर के स्थान पर यहाँ पर हमने x लिया हुआ है तो आपको मिल जाएगा pi x equal to ten, y plus y two y और ये टू एक्स, तो two x plus two y plus pi x equal to ten. अब यदि फर्स्ट और टर्म और लास्ट टर्म से यदि हम x को कॉमन लें तो आपको मिल जाएगा टू प्लस पाई और फिर ये है plus two y equal to ten. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण एक है। यहां से हम y का मान x के पदों में भी ज्ञात कर सकते हैं। तो two y equal to ten minus two plus pi into x या फिर y equal to ten minus two plus pi into x upon two. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण दो है। अब यदि खिड़की की क्षेत्रफल की बात की जाए, खिड़की का क्षेत्रफल, खिड़की जो है दो भागों से मिलकर बना हुआ है, एक है आयत और दूसरा है अर्धवृत्त। तो इसे हम लिखेंगे आयत का क्षेत्रफल धन अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। सो ए इक्वल टू आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुना चौड़ाई, तो ये टू एक्स वाई, और अर्धवृत्त का क्षेत्रफल एक बटे दो पाई आर का वर्ग, और आर के स्थान पर यहाँ पर है एक्स। अब जो y का मान समीकरण दो में हमें प्राप्त है उसे हम यहाँ पर रख देते हैं, तो यह हमें मिल जाएगा two x into ten minus two plus pi into x upon two plus one by two pi x square. तो इसको जब सॉल्व कर देंगे तो यहाँ से टू और यहाँ से टू कैंसिल हो जाएगा, टू और टू कैंसिल हो जाएगा, फिर x का मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे तो मिल जाएगा टेन एक्स और फिर x और x एक्स स्क्वायर और फिर ये माइनस टू एक्स स्क्वायर और फिर माइनस पाई एक्स स्क्वायर और plus half pi x square. तो हाफ पाई एक्स स्क्वायर है और ये माइनस पाई एक्स स्क्वायर है, सॉल्व करने पर हमें मिल जाएगा minus half pi x square. तो इस प्रकार a equal to हमें प्राप्त हो रहा है ten x minus two x square minus half pi x square. ये समीकरण तीन है।
अब चूँकि खिड़की से आने वाली प्रकाश जो है, प्रकाश का संबंध खिड़की के क्षेत्रफल से है, तो इस कारण हम समीकरण तीन के दोनों पक्षों का अवकलन x के सापेक्ष करेंगे। तो इस प्रकार हमें मिल जाएगा d A by d x equal to, ये आपको मिल जाएगा टेन, ये मिल जाएगा फोर एक्स और one by two pi x square का अवकलन करेंगे तो ये मिलेगा आपको टू एक्स। तो इस प्रकार आपको मिल रहा है टेन माइनस फोर एक्स, ये टू और ये टू कैंसिल और फिर ये माइनस पाई एक्स। अब मान करके चलते हैं कि ये जो हमें प्राप्त हुआ है ये समीकरण चार है। So d d A by d x equal to ten minus four x minus pi x, माना समीकरण चार है। अब यहाँ पर हम आगे अवकलन का उपयोग करेंगे कि खिड़की का क्षेत्रफल ए के अधिकतम होने के लिए d A by d x का शून्य होना आवश्यक है। खिड़की का क्षेत्रफल ए के अधिकतम या न्यूनतम होने के लिए आवश्यक है कि d A by d x equal to zero प्राप्त हो। तो इसे हम सरल करेंगे। D A by d x आपको प्राप्त हुआ था ten minus four x minus pi x equal to zero. तो यहाँ से हम इसे लिख सकते हैं टेन माइनस, यदि एक्स कॉमन ले लें तो ये four plus pi equal to zero. यहाँ से हम x का मान ज्ञात कर सकते हैं, x equal to मिल जाएगा ten upon four plus pi. पहले इसको पक्षांतर कर देंगे और फिर फोर प्लस पाई का गुणा x के साथ हुआ है, इधर आकर के भाग में आ जाएगा। तो इस प्रकार हमें प्राप्त हुआ x equal to ten upon four plus pi. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण पांच है। अब समीकरण चार जो हमें प्राप्त हुआ था d A by d x equal to ten minus four x minus pi x, इसका पुनः अवकलन कर देते हैं तो d two A by d x square ये आपको मिल जाएगा minus four minus pi. Minus four minus pi से, से अगर माइनस कॉमन लें तो आपको मिल जाएगा फोर प्लस पाई। तो अल्टीमेटली जो हमें प्राप्त हो रहा है d two A by d x square, यह ऋणात्मक मान है। तो इस प्रकार x equal to ten upon four plus pi पर जो a का मान होगा यह अधिकतम होगा।
तो यहाँ से हम लिख सकते हैं y equal to y equal to ten minus two plus pi into x upon two. दोनों को सेपरेट कर देते हैं तो ten by two minus two plus pi upon two into x. अब ये जो x का मान समीकरण पाँच से प्राप्त हुआ है उसे हम यहाँ पर रख देते हैं, तो ये मिल जाएगा ten by two that is five minus two plus pi upon two into ten upon four plus pi. ये दो एकम दो, दो पंचे दस, इस तरीके से कैंसिल हो जाएगा। तो पाँच ऋण दो धन पाई और ये पाँच बटे चार धन पाई, ये y का मान हमें प्राप्त हुआ है। और इसे सरल कर सकते हैं, लघुत्तम समापवर्त निकाल करके सरल करेंगे तो लघुत्तम समापवर्त आ जाएगा पाई धन चार और इसके साथ गुणा होगा तो पाँच चौक बीस धन पाँच पाई ऋण दस और ऋण पाँच पाई, तो ऋण पाँच पाई धन पाँच पाई कैंसिल, बीस ऋण दस, दस मिल जाएगा, तो ये दस बटे पाई धन चार। तो ये जो हमें प्राप्त हुआ है y equal to दस बटे पाई धन चार, इसे हम समीकरण छह लेकर के चलते हैं। तो अब खिड़की की विमाएं जो हमें ज्ञात करनी थी वो हम लिखेंगे। अतः खिड़की की विमाएं, विमाएं अर्थात लंबाई और चौड़ाई, ए बी ये हमने लिखा था टू एक्स, तो टू इंटू एक्स कर लीजिए, ये एक्स का मान प्राप्त हुआ तो two into ten that is twenty, तो twenty upon four plus x. और इसी प्रकार बी सी ये हमने लिखा था वाई, और वाई का मान हमें प्राप्त हुआ है ten upon four plus pi, तो ये फोर प्लस पाई है, एक्स नहीं है। A B equal to twenty upon four plus pi और B C equal to ten upon four plus pi. तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि इसकी जो विमाएं हमें प्राप्त हुई है ये है twenty upon four plus pi तथा ten upon four plus pi, और यही वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।